सब्सक्राइब करें हमारे योट्यूब चैनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियोस सबसे पहले बेल आइकन डबाना ना भूले पेंकलि ढिए जासकते हैं बाब बन कि आज किसी नहीं जीए मैं बाब बनकर और उसके ग्रस्थिय के खत्म हो गई हैं जतना आप कि विवा के पहले जिन्दगी होती हैं ओधिली गातास पिता की आश्रय में उनु जाने को देते हैं पैसा लेज कूमने वो तब तब ही होता है तब आपके दोस्त भी होते है ना जाने कौन कुन होता है आपके पास भुर भुर करने वाली मौटर साइकल भी होती है कार भी होती है सब होती है आप उसके टायर को गिसते हो ब्रेक लगा लाके देखो मेरी गाड़ी को कितना मैं टन और ट्विस्च कर लेता हूँ बस विचार इस बात का करना कि वो टायर किसी रोड पे नहीं गिस रहा वो किसी बाप की छाती पे गिस रहा है जिसने वो पैसे से वो बाइक खरीद के तुम्हें दी ये ध्यान रखना है जिस दिन तुम इस बात को जान गए ना उस दिन तुम महान बन जाओगे मैं जो भी बात कर रहा हूँ अपने तजरूब की बात कर रहा हूँ वो उम्र ऐसी होती है जिस समय ऐसा लगता है आसमा तो यह रहा भी पकड़कर चांदा रहे यहां जिम में रख लूगा मैं वो उम्र होती है लेकिन उस उम्र में कोई अगर कोई समझदार विक्ति आपके साथ जुड़ जाए कोई गुरू, कोई सद्गुरू, कोई सत्संग जीवन में हो जाए तो अपने बाइक को इसकिट करने के पहले मैं दस बार सोचोगे टायर किसेगा, इतने का आता है मेरे पिताजी ने कैसे खरीद कर दिया है, मैं जानता हूँ मैं फिजूल गाड़ी घुमाऊंगा, पैट्रॉल इतने का आता है मैं जानता हूँ उम्र होती है, हमें भी पच्चपन में थे हमें भी याद है तो दीमें दीमें चीजों को देखते थे तो हमारे पास भी उस समय पिताजी के पास टीवी एस फिटी 83, 84 और बड़ा अच्छे से रोने में रखा तो जब समझने लगे ऐसा होता तो गाड़ी का एक चक्कर लगाने के लिए जैसे पिताजी क्योंकि उनका तो जैसे मतलब ये था कि पिताजी अगर उस कमरे में तो हम माताजी बच्चे सब इस कमरे में बड़ा लगता था कि एक दो घूंटे मर्शक्कत करने के बाद वो एक चक्कर लगाने कभी मना नहीं करते थे मगर भै था और होना भी चाहिए पिता का भै तो जूं जूं याद है अब समझ में आता है एक चक्कर के लिए बोला था मस्ती के लिए नहीं बोला था आप समझ आता है सो ये जो जीवन के पल है मेरे बाई बहन ये बड़े कीमति है हम गज और गरा की कथा सुनते हैं वो गज पानी पीने आया था मगर वहां मचलने लगा मस्ती करने लगा ये जीवन मस्ती करने के लिए नहीं है जो चीज जहां होनी है वहीं करने है तो माता पिता कैसे जीवन को आपके लिए क्या क्या करते हैं आपकी फीस अरेंज करना आपके लिए कपड़े अरेंज करना आपके क्वाइशों को पूरा करने के लिए आपको महान बनाने के लिए नदाने कितने मंदरों में तुम माता हैं लोग परशाद बोल देती है और तुम सोचते हो कि तुम अपनी मेहनत से इंजिनियर डॉक्टर और महान मान बने हो छमा करना तुम मालूम ही नहीं है तुमारी माने कितनी चौकटों पर अपने माती और नाक को रगड़े हैं जब तुम बने हो तुम मालूम ही नहीं है कि तुमारे रिजल्ट के आने के पहले तुम्हारी माने कितने दिन का वरत रखा है तुम्हें मालूम नहीं है तुम अगर यह सोचते हो चितुमानी मेनत है तुम से ज़़ाद कोई मूर्ख नहीं है मेनत तो बहुत सारे ओर भी लोगों ने केई थी, वो तो पास नहीं हुए थी वो तो जिन्दगी के आया हम मैं कॉलिस टॉप करने के बाप जूद भी वो आया हम नहीं पापाए जो तुम बहुत कम नमबर पाकर भी आ जो किसकी दुआउं के बज़े से, किसके आशिर्वाद के बज़े से और दुकतव होता है जिन के लिए उसका खून मैं देखूं कैसे, शब्द देखिए क्या लिखें, उसका खून मैं देखूं कैसे, जिसको दूद पिलाया है और रोती हुई वो अपने बच्चे की आवाज अपनी उसकी स्वस्ता की भीक मांग रही है बहुत सारी मात्राओं को अपने बच्चों के लिए दड़तरों, मंत्रों के आंगे घुटिने देखा है पच्छमा कीजिए, औलादों को नहीं देखा औलादों को नहीं देखा और कोई होगा श्रमन कुमार, तो निश्चित किसी कौने में वो करता होगा लेकिन जिस परसेंटेज में माता पिता अपने बच्चों के लिए पूरा जीवन समारे में लगा देते हैं, जो माता पिता एक जटके में कहते हैं, हमारे घर से बाठ निकलो क्यो भईया वो तो यह को ने तुम ये कहने वाले हैं किसने अधिकार दे दिया तुम्हें सिर्फ इसलिए क्योंकि तुम शरीर से ताकतवर हो गए हो गए हो यही एक कारण है दूसरा नहीं है यह तुम पर थोड़ा बहुत वो चवन्नी अठनी आ गई है इसलिए समल जाईए एक ही बात कहता हूँ समल जाईए साब जिनको तुमने घरों से निकाल दिया हो सकता है आज उन्हें सुन्दर घरों दे मिल जाए लेकि जब तुम्हारा नम्मर आएगा तो सड़क पे खड़े होने की जगह नहीं मिलेगी